Hello everyone, welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे एक न्यू लेक्चर में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की Counter-Terrorism Committee को। तो रिसेंटली UNSC की Counter-Terrorism Committee की बैठक India में कंडक्ट की गई है और ये इस प्रकार की पहली बैठक है जो कि भारत में कंडक्ट की गई है। इसी कंटेक्स्ट में हम समझने की कोशिश करेंगे आखिर ये Counter-Terrorism Committee होती क्या है, कौन-कौन इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा हम यहाँ डिस्कस करेंगे कि आतंकवाद को लेकर भारत में क्या-क्या चुनौतियां हैं, इस मीटिंग के क्या आउटकम रहे, क्या यहाँ पर डिस्कशंस हुए, और लास्ट में हम वे फॉरवर्ड डिस्कस करेंगे आखिर भारत को आतंकवाद के मुद्दे पर फर्दर क्या प्रगति करनी चाहिए। ठीक है, अब ये जो टॉपिक है टेररिज्म, ये आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर 3 में इंटरनल सिक्योरिटी के टॉपिक में आप इसको यूज कर सकते हैं। देखिए, 2017 में इस टॉपिक से एक क्वेश्चन भी पूछा गया था मेंस एग्जामिनेशन में। क्वेश्चन है, टेररिज्म भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक गंभीर चुनौती है। ऐसी कंडीशन में आप इस समस्या के समाधान के लिए कौन-कौन से सुझाव प्रस्तुत कर सकते हैं। और साथ में आपसे यह भी पूछा गया था कि टेररिस्ट फंडिंग के लिए कौन-कौन से सोर्सेज पूरे वर्ल्ड लेवल पे उपलब्ध हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन एक छोटी सी इंफॉर्मेशन हमारे एक बैच के बारे में। देखिए, अक्टूबर मंथ एंड हो चुका है, ऐसे में बहुत सारे एस्पिरेंट कंफ्यूजन की स्थिति में होंगे कि अब हमें प्रीलिम्स की प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देना चाहिए या हमें अभी मेंस ही कंटिन्यू रखना चाहिए। बहुत सारे एस्पिरेंट सोच रहे होंगे कि हमने अच्छे से पढ़ाई नहीं की है तो ऐसे में मैं क्या ही एग्जाम दूंगा, कैसे मैं इतने सारे सब्जेक्ट को मैनेज कर पाऊंगा, कैसे मेरा सिलेबस कंप्लीट होगा। तो इन सभी एस्पिरेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम प्रारंभ बैच स्टार्ट कर रहे हैं, प्रारंभ 4। ये 14 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। Hindi medium and English medium दोनों ही एस्पिरेंट इसमें एनरोल कर सकते हैं। ये बैच बाइलिंगुअल रहेगा और इस बैच में आपको टाइम बाउंड मैनर में सिलेबस को कंप्लीट कराया जाएगा। जो भी एस्पिरेंट 14 नवंबर से पहले इस बैच में एनरोल करेंगे उनको हम एक महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन देंगे, वो एक महीने एक्स्ट्रा क्लास कर पाएंगे इस बैच के अंतर्गत। और साथ में अगर आपको इस बैच के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें, अ, अपना जो क्वेरी है वो गूगल फॉर्म के थ्रू भेज सकते हैं। गूगल फॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वापस आते हैं अब अपने लेक्चर पर और समझते हैं यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की Counter-Terrorism Committee को। देखिए, जैसे कि इसका नाम ही सजेस्ट कर रहा है कि ये Counter-Terrorism Committee है, तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? ऑब्जेक्टिव होगा टेरर एक्टिविटीज को प्रिवेंट करना, ठीक है, इन पर नजर रखना, ओके। साथ में कुछ ऐसे मेजर्स लेना जो कि टेरर एक्टिविटीज को रोकने के लिए जरूरी है, है ना। अब इसकी स्थापना कब हो रही है? इसकी स्थापना हो रही है 2001 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रिजोल्यूशन 1373 के द्वारा। अब यहां पर 2001 में अचानक से हमें ऐसी क्यों नीड पड़ गई कि हम Counter-Terrorism Committee को बनाने लगे? क्योंकि यहां पर एक मेजर इवेंट हुआ था और वो है 26/11 का अटैक, जो कि अमेरिका पर किया गया था अलकायदा के द्वारा, और अलकायदा एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। अब जब अमेरिका पर हमला हुआ तो पूरे वर्ल्ड में एक डिबेट छिड़ गया टेररिज्म को लेकर कि ये एक्टिविटीज जो हैं ये काफी गंभीर खतरा बन चुकी हैं ह्यूमैनिटीज के लिए, ऐसे में इनको रोकने के लिए हमें अब जरूर कुछ ना कुछ स्टेप्स लेने चाहिए। और उसी का परिणाम देखा गया यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की Counter-Terrorism Committee की स्थापना के रूप में, है ना। अब ये जो रिजोल्यूशन है 1373, ये कहता क्या है? ये बेसिकली रिक्वेस्ट करता है अक्रॉस द वर्ल्ड जितनी भी कंट्रीज हैं उनको ये बोलता है कि आप अपने होम के अंदर और साथ में पूरे वर्ल्ड लेवल पर क्या करें, टेररिस्ट टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोकने के लिए, उनको प्रिवेंट करने के लिए अपने लीगल एंड इंस्टीट्यूशनल एबिलिटी को इन्हांस करें, उसको मजबूत करें। आप अपने कानूनी ढांचे को मजबूत बनाइए ताकि वो इफेक्टिवली टेररिज्म जैसी एक्टिविटीज से लड़ सके, और साथ में आप अपनी संस्थागत ढांचे को भी मजबूत बनाइए, ठीक है। अब इसके अंतर्गत आप एक्चुअल में कर क्या सकते हैं? आप इसके अंतर्गत टेररिस्ट के जो फाइनेंसिंग सोर्स होते हैं उसको कंप्लीटली क्रिमिनलाइज कर सकते हैं, है ना। इससे होगा क्या, देखिए जब आप टेररिज्म फैलाते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपके लिए फाइनेंस सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे आप अपने टेररिस्ट को ट्रेनिंग दिला पाएंगे, है ना, और क्या कर पाएंगे आप, आप वेपन्स खरीद पाएंगे। लेकिन अगर आपके पास पैसा ही नहीं होगा, उसी को क्रिमिनलाइज कर दिया जाएगा, तो ये सारी एक्टिविटीज अपने आप रुक जाएंगी, और जैसे ही ये एक्टिविटीज रुक जाएंगी टेररिज्म अपने आप जो है खराब हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, वो उसके पास कुछ रहेगा ही नहीं करने के लिए अब। ओके, तो और क्या कर सकते हैं आप, कोई भी ऐसा पर्सन जो कि टेरर एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहा हो, है ना, जैसे बॉम्ब बनाने का टास्क हो गया, उन सब में इन्वॉल्व रहा हो, तो ऐसे सभी पर्सन के आप जितने भी फंडिंग सोर्स है सबको ब्लॉक कर दीजिए, उनके अकाउंट को ही आप फ्रीज कर दीजिए। इससे क्या होगा, वो पर्सन किसी भी तरीके के फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को नहीं कर पाएगा, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं होंगे तो वो किसी भी तरीके से टेरर फैलाने में असक्षम हो जाएगा। और साथ में आप क्या कर सकते हैं, आप कोऑपरेशन बढ़ा सकते हैं, ठीक है। कोऑपरेशन कैसे बढ़ाएंगे, मान लीजिए एक कंट्री है, उसको सूचना मिलती है कि किसी हमारे पड़ोसी देश में टेररिस्ट एक्टिविटीज हो सकती हैं, तो ऐसे में आप इस इंफॉर्मेशन को उनके साथ शेयर करिए। अगर आपको लगता है कि किसी एक कंट्री का टेररिस्ट भागकर हमारी कंट्री में आ गया है तो आप उसको अरेस्ट करके उस पर्टिकुलर कंट्री को सौंपिए। तो इस तरीके के कोऑपरेशंस अगर हम बढ़ाएंगे तो ऐसे में हम Counter-Terrorism को इफेक्टिवली, अ, कर पाएंगे। ठीक है, तो ये हमारा Counter-Terrorism के बारे में छोटी सी इंफॉर्मेशन हो गई। नाउ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपको अपने एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से ध्यान रखने हैं। एक तो मैंने आपको बता ही दिया कि ये इस प्रकार की भारत में पहली मीटिंग है। दूसरा, इसको हेड किसने किया था? जो हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशन में, जिनका नाम है रुचिरा कंबोज, उन्होंने इसको चेयर किया था भारत में। और इसका थीम क्या रखा गया था, ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी। तो थीम है countering the use of new and emerging technologies for terrorist purpose. अब देखिए, न्यू एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज काफी ज्यादा इफेक्टिव बन रही हैं टेरर एक्टिविटीज को फैलाने के लिए। कैसे? अब यहां पर हम एग्जाम्पल ले सकते हैं। टेररिस्ट आजकल कर क्या रहे हैं? टेररिस्ट आजकल ड्रोन्स का यूज कर रहे हैं टेररिस्ट एक्टिविटीज को फैलाने के लिए। जैसे आप लोगों ने सुना भी होगा, कभी-कभी न्यूज़पेपर में आ जाता है कि पाकिस्तान की तरफ से कोई ड्रोन आया जिसमें कुछ हथियार थे या फिर कुछ मादक पदार्थ थे, है ना, उनकी तस्करी करने के लिए ड्रोन्स आए थे, उसको गिरा लिया जाता है। तो ये सारी एक्टिविटीज जो हैं वो टेररिस्ट के, अ, द्वारा की जा रही हैं आजकल। साथ में हम इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज में और क्या ले सकते हैं, जैसे कि क्रिप्टो करेंसी का यूज। अगर आप चाहें तो टेररिस्ट के जो नॉर्मल फंडिंग सोर्स हैं, मतलब जैसे वो रूपी में अगर फंडिंग कर रहे हों तो उनको तो आप प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे हमने डिमोनिटाइजेशन किया था, सारी ब्लैक मनी को हमने एकदम से रिमूव कर दिया, तो वो तो आप कर सकते हैं। लेकिन जो न्यू इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज आ रही है, जिसको आप क्रिप्टो कहते हैं, इसको ट्रैक करना बड़ा मुश्किल है। आप इसको ट्रैक नहीं कर पाएंगे कि ये कहां पर है, किसने ट्रांजैक्शन किया, क्योंकि ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज पर बेस्ड होता है। ठीक है, तो ये इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज से कैसे हम बच पाएं, कैसे हम टेररिस्ट एक्टिविटीज को प्रिवेंट कर पाएं, यही इसका थीम रखा गया था। Now composition की बात करें तो इस कमेटी में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के सभी 15 मेंबर्स होते हैं, जिसमें 5 परमानेंट मेंबर हैं और 10 नॉन परमानेंट मेंबर हैं। अब ये 5 परमानेंट मेंबर्स के नाम सभी जानते होंगे। इसमें आ जाएगा यूएस, उसके बाद UK, Russia, China and France. Okay, तो ये सारे परमानेंट मेंबर्स हैं। इसके बाद नॉन परमानेंट मेंबर क्या होते हैं, ये 2 इयर्स के लिए इनका चुनाव किया जाता है जनरल असेंबली के द्वारा। ओके, तो ये 15 मेंबर जो हैं वो इस कमेटी के मेंबर हो जाते हैं। नेक्स्ट थिंग, Challenges for India. Now Bharat में आतंकवाद को लेकर क्या-क्या चुनौतियां हैं, सबसे पहले उसको समझें। अगर आपने ये समझ लिया, देखिए ये प्रैक्टिकल है बहुत, आप सभी लोग टेररिज्म के बारे में जानते ही हैं, न्यूज़पेपर में अक्सर आता ही रहता है। तो अगर आपने इन चीज़ों को समझ लिया तो आप इस मीटिंग के आउटकम को भी समझ पाएंगे, क्योंकि जो चैलेंजेस होते हैं उन्हीं की बात तो हम करते हैं किसी भी मीटिंग में, उन्हीं का सॉल्यूशन करने के लिए मीटिंग की जाती है। तो हमारे लिए चैलेंजेस क्या हैं? यूज ऑफ इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, ये तो पूरे वर्ल्ड में सभी के लिए चैलेंज बन रहा है। अब ड्रोन्स का यूज आप कितना ट्रैक करेंगे, कहां तक ट्रैक करेंगे उसको। अब क्रिप्टो करेंसी एक नया चैलेंज बन के आ गया है, तो ये सारी चीजें India के सामने भी आ रही हैं। उसके बाद हम अक्सर करते क्या हैं, जैसे पाकिस्तान हमारे अगेंस्ट टेरर एक्टिविटीज करता है, तो हम उन टेररिस्ट को ब्लॉक करने के लिए यूनाइटेड नेशन में अक्सर प्रस्ताव लेकर आते हैं, लेकिन चाइना क्या करता है, चाइना उस पर होल्ड लगा देता है, उस पर वीटो पावर का इस्तेमाल कर देता है। और ये कंप्लीटली ना पॉलिटिकल है, चाइना राजनीतिक रूप से बायस्ड होकर भारत के इन प्रस्ताव को वीटो करता है। तो ये हमारे लिए एक बड़ी चुनौती बन रही है, हम उनको ब्लॉक नहीं कर पा रहे। उसके बाद टेररिस्ट ने अपने जो फंडिंग पोर्टफोलियो है उसको डाइवर्सिफाइड कर दिया। डाइवर्सिफाइड का मतलब अगेन वही है कि न्यू टेक्नोलॉजीज के साथ वो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, अब क्रिप्टो करेंसी इसका उदाहरण हो जाएगा। उसके बाद अभी रिसेंटली जो एक इवेंट हुआ है वो ये है कि पाकिस्तान को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है। और ग्रे लिस्ट से बाहर करने के बाद इसके इम्पैक्ट क्या होंगे, इसको मैंने हालांकि इंटरनेशनल रिलेशन के जो हमारा वीकली सीरीज है उसमें भी स्टार्ट किया है, उसमें भी इसको डिस्कस किया है मैंने, वो सीरीज आपको एक दो दिन में मिल जाएगी, ठीक है। तो उसमें भी आप इसको डिटेल से समझ लीजिएगा। तो यहाँ पर हुआ क्या है, पाकिस्तान को जब इस लिस्ट से बाहर कर दिया तो ऐसे में पाकिस्तान में फंडिंग सोर्स अब बढ़ेंगे, ओके, और ये India के लिए एक मेजर चैलेंज बनकर फिर से उभरेगा। नाउ बात करें कि इस कमेटी में आखिर क्या-क्या डिस्कशन हुए, क्या इसके आउटकम्स हैं, तो भारत ने यहां पर पांच पॉइंट्स पर बात की है। अब ये पांच पॉइंट्स कौन-कौन से होंगे, देखिए जो हमने चैलेंजेस किए उन्हीं पर होंगे कि आप, अ, टेरर फाइनेंसिंग को रोकने के लिए इफेक्टिव एंड सस्टेन्ड एफर्ट करें, है ना। अब यहां पर क्रिप्टो करेंसीज के लिए भी लॉ बनाए जाएं, पूरे वर्ल्ड लेवल पर एफर्ट्स किए जाएं क्रिप्टो करेंसी को ट्रैक करने के लिए, उनको रेगुलेट करने के लिए, ये सब बात यहां पे की जाएगी। उसके बाद India ने ये बोला कि देखिए वर्ल्ड लेवल पर बहुत सारे जो फोरम्स हैं वो टेरर एक्टिविटीज के लिए काम कर रहे हैं। जैसे यूनाइटेड नेशन की एक तो ये Counter-Terrorism Committee हो गई, ये अलग काम कर रही है टेररिस्ट को रोकने के लिए। एफएटीएफ नाम की एक संस्था है, वो भी टेरर एक्टिविटीज को काउंटर करने के लिए काम कर रही है। तो ऐसे में आप क्या करें, जितने भी इस प्रकार के मंच हैं उन सबको एक ही त-, अ, जो है कोऑर्डिनेशन बनाए उनके बीच में, ताकि सभी मिलकर इस टेररिस्ट एक्टिविटीज को इफेक्टिवली रोक पाएं, ठीक है। दूसरी बात यहां पे India के द्वारा ये की जा रही है। उसके बाद यहां पर यह बोला गया है India के द्वारा कि आप पॉलिटिकली बायस्ड होकर किसी भी एक पर्टिकुलर कंट्री के प्रस्ताव को खारिज ना करें, है ना। जैसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में चाइना हमारे प्रस्ताव को खारिज करता रहता है, तो इस चीज पर बात हुई। उसके बाद क्या बात हुई, टेररिस्ट और उसके स्पॉन्सर्ड को आप इफेक्टिवली बैन करें, उनके ऊपर आप प्रतिबंध लगाएं, इसकी बात India के द्वारा की गई है। उसके बाद यहाँ पर भारत ने कहा कि जो टेरर एक्टिविटीज हैं वो आजकल लिंक हो रही हैं किसके साथ, जो हमारे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, जैसे हथियारों की तस्करी, उसके बाद मादक पदार्थों की तस्करी। तो जैसे आ, हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल अफीम की तस्करी होती है, तो अफीम की तस्करी से जो पैसा आता है उस पैसे को इस्तेमाल कर लिया जाता है टेरर एक्टिविटीज को बढ़ाने के लिए, हथियारों की तस्करी की जाती है। तो इनका जो लिंकेजेस है ना ये काफी खतरनाक है। तो भारत ने ये भी पॉइंट यहाँ पे इस कमेटी के सामने रखा है। ना अगर वे फॉरवर्ड की मैं आप बात करूं आपको कि कंक्लूजन में आप क्या लिखेंगे, तो वे फॉरवर्ड में आप ये लिख सकते हैं कि टेररिस्ट एक्टिविटीज ह्यूमैनिटीज के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ऐसी कंडीशन में किसी भी कंट्री को पॉलिटिकली बायस्ड होकर टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोकने के प्रस्तावों को खारिज नहीं करना चाहिए। इसके अलावा आप ये लिख सकते हैं कि जो कंट्रीज हैं अक्रॉस द वर्ल्ड उनको आपस में कोऑपरेशन करना चाहिए टेरर एक्टिविटीज को प्रिवेंट करने के लिए। तो इस तरीके के कुछ जो है वे फॉरवर्ड आप यहाँ पे सॉल्यूशन दे सकते हैं। तो ये हमारा टॉपिक था टेररिज्म को लेकर। इसके बाद मिलते हैं करंट अफेयर्स के किसी न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much.